हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में अपन बात करेंगे adding a domains and subdomains. तो यहाँ पे vesta cp में आना है, यहाँ पे मैं ऑलरेडी लॉगिन हूँ। यहाँ पे फिर आना आपको वेब के अंदर। तो यहाँ पे अपना एक डोमेन ऐड है। जब आप इंस्टॉलेशन के टाइम जो डोमेन डालते हो तो यहाँ पे एक डोमेन ये ऐड कर देता है। ओके, उसके बाद आपको क्या करना है, मैं इसको पहले डिलीट कर देता हूँ। ओके, सो डिलीट होने के बाद आपको क्या करना है, प्लस वाले साइन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको डोमेन डालना है। सो डोमेन मेरा ये है, मैंने यहाँ पे डोमेन डाला एंड आईपी आपको सेलेक्ट करनी है ये वाली, because इसी के साथ अपन ने कनेक्ट किया है। ये वाली जो आईपी है ये है प्राइवेट आईपी और ये है पब्लिक आईपी। ओके, अगर आपके पास मल्टीपल्स आईपीस हैं तो वो आप आईपी सेक्शन में जाके ऐड कर सकते हो। ऐड करने के बाद यहाँ पे जितनी भी आईपी हैं वो डिस्प्ले होने लग जाएंगी। तो जिस आईपी के साथ आपको इस डोमेन को कनेक्ट करना है वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो अभी मेरे को ये करना सेलेक्ट एंड उसके बाद आते हैं नीचे एंड एडवांस पे क्लिक करते हैं एंड एस एस एल इसमें अपने को ऐड करना है एंड let's encrypt पे आपको क्लिक करना है। लेकिन एस एस एल इंस्टॉलेशन से पहले आप एम एक्स टूल बॉक्स पे जाएं और चेक करें कि जो अपना डोमेन है वो इस आईपी से कनेक्ट हो गया या नहीं हुआ। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, इस डोमेन को डालता हूँ। इस ब्लैक लिस्ट पे जब चेक पे आप क्लिक करोगे तो अगर इस सर्वर की आईपी दिखा रहा है मतलब अपना डोमेन इस आईपी से कनेक्ट हो चुका है, तभी आपका एस एस एल लग पाएगा। ओके, तो अभी जो दो सौ आठ वाली आईपी दिखा रहा है तो मतलब अपना डोमेन इस आईपी से कनेक्ट हो चुका है, तो अपना एस एस एल यहाँ पे लग जाएगा। ओके, सो इसके ऊपर आते हैं और अगर आपको एफ टी पी इसकी सेटिंग्स बाद में डिस्कस करेंगे। ऐड पे क्लिक करते हैं तो ये यहाँ पे देखो डोमेन अपना ऐड हो चुका है। मैं दोबारा से आता हूँ वेब के ऊपर एंड जो एस एस एल सपोर्ट वाला है वो आपको कुछ देर बाद यहाँ पे राइट ये दिखाने को लग जाएगा। ऐसे ही आप सब डोमेन वगैरह यहाँ पे ऐड कर सकते हो। जस्ट आपको प्लस पे साइन पे क्लिक करना है। जो भी जैसे मेल सब डोमेन आपको डालना है तो mail dot V K T dot com, जो भी V K T dot X Y Z dot com and यहाँ पे आप I P select कर सकते हो। ये तो प्राइवेट आईपी है, पब्लिक आईपी जैसे आपके पास चार चार पाँच है उसको सब डोमेन को अगर आपको डिफरेंट आईपी से कनेक्ट करवाना है तो वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। आईपी का मैं आपको बता देता हूँ, आईपी वाले सेक्शन में आना, ऊपर आपको मिलेगा, इस पर क्लिक करना है एंड यहाँ पे आप प्लस वाले साइन पे क्लिक करके आईपी डालना है, आपको नेट मास्क डालना है। ओके, एंड जो भी आपको नेटवर्क कार्ड ऐड करना है उसके बाद आपको ऐड पे क्लिक कर देना है। तो ऐसे जब आपके पास मल्टीपल आईपीज होंगी तो आपको जस्ट सेलेक्ट करने है कि सब डोमेन को मेरे को अलग आईपी से करवाना है पॉइंट, तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। सेम यही प्रोसीजर के हिसाब से आप सब डोमेन भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। ओके, मैं यहाँ पे आता हूँ वेब के ऊपर, इसको रिफ्रेश करता हूँ ओके, तो ये है। एंड जब आप ये डोमेन ऐड करते हो तो उसी डो, डो, डोमेन से यहाँ पे डी एन एस भी क्रिएट होता है और यहाँ पे मेल वाले में भी आपका डोमेन ऐड हो जाता है। ओके।